नमस्कर आज हम कक्छा बारा के प्रथम अध्याए मनोवैज्यानिक गुणों में बिभिनेताओं से संबंधित दूसरे भाग पर चर्चा करने वाले हैं जो की कैंद्रित होगा बुद्धी में व्यक्तिक भिनेताओं एवं बुद्धी परिक्षन पिछले भाग में हमने बुद्धी के सिध्धानतों को समझने के अप्रयास किया था तो शुरुवात करते हैं बुद्धी में व्यक्तिक भिनिताएं और बुद्धी परिच्छन हम अपने चारों तरफ नजर डालें तो पाएंगे कि हमारे मित्रों, सह कर्मियों, परिवार के सदस्यों, रिष्टेदारों, आधी का बौध्धे की स्तर अलग-अलग है यहां तक कि एक परिवार में पले बढ़े, दो बच्चों के बौध्धे की स्तर में विविनिताएं देखने मिलती हैं ऐसे में प्रश्ण आते हैं कि इन व्यक्तिगत विविनिताओं का कारण क्या है व्यक्तिक विविनिताओं का स्वरूब क्या है और विचलन का इस्तर कितना है बुद्धि मापन या बुद्धी परीक्षण के कौन से साधन हमारे पास उपलब्ध हैं जिनकी मदद से हम इन विविनिताओं का अध्यान कर सकते हैं यदि हम बुद्धी में व्यक्तिगत विन्यताओं की चर्चा करें और उनके कारणों को जानेने का प्रयास करें, तो दो तरह के कारण सामने आते हैं, अनुवानसिक कारण और पर्यावरन संबंधी कारण. अनुवानसिक और परियावरन संबंधी कारणों में से क्या अधिक महतफूर है यह विवाद लंबे समय से चलता रहा है अनुवानसिक विचारधारा वाले लोग मानते हैं कि अनुवानसिक कारण बुद्धी निर्धारित करते हैं जबकि परियावरन विद्ध ये मानते हैं, परियावरन पर विचार करने वाले व्यक्ति यह मानते हैं, कि परियावरन संबंधी जो कारण होते हैं, वह आपकी बुद्धी को निर्धारित करते हैं. यह विवाद लंबे समय से चलता रहा है और यह आगे भी चलता रहेगा चलिए हम लोग चर्चा करते हैं अनुवानसिक संबंधी कारणों की अनुवानसिक संबंधी निर्धारकों की चर्चा करने के लिए या उनको समझने के लिए जुडबा बच्चों तथा गोद लिये गए दत्तक बच्चों के अध्यन को आधार बनाया गया है इनकी हम आगे बात करते हैं साथ में पाले गए समरूप जुडबा जिनको हम आइडेंटिकल ट्विन्स कहते हैं समरूप जुडबा बच्चों की बुद्धी 0.90 तक सहसंबंधित पाई गई है यदि हम बात करें कि अलग अलग परियावरण में पाले गए समरूप जुडबा आइडेंटिकल ट्विन्स बच्चों की बात करें तो उनकी बुद्धी में 0.72 सहसंबंध पाया गया है साथ में पाले गए सहोदर जुडबा फेटरनल ट्विन्स जो हैं उनकी बुद्धी में 0.60 सहसंबंधन पाया गया है साथ में पाले गए भाई बहनों की बुद्धी 0.50 तक सहसंबंधित पाई गया है अलग अलग परियाबरण में पाले गए भाई बेहनों की बुद्धी में सहसंबंधन 0.25 तक पाया गया है तो इन आकड़ों में हमने देखा कि जहाँ पर आइडेंटिकल ट्विंस में जैनेटिक माटेरियल अनुवानसिक सामगरी लगभग एक जैसी है वहाँ पर उनकी बुद्धी में सहसंबंधन 0.90 है उनकी बुद्धी लगभग लगभग एक जैसी है और जैसे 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 जैनेटिक माटेरियल की समानता घटती गई आइडेंटिकल ट्विंस से हम फेटरनल ट्विंस पर आए फिर उसके बाद भाई बहन के इस्तर पर आए और भाई बहन साथ में पाले गए या अलग धंग से पाले गए भाई बहनों के बुद्धी को जब हमने गणना किया तो यह 0.25 है तो अधिक से कम की ओर यह संबंध हमें प्राप्थ हुआ तो यहां से हमें पर्यावरन संबंधी कारकों का इशारा मिलता है इस पर्यावरन संबंधी कारकों को आगे अध्यन किया गया गोद लिये गए बच्चों पर हमने यह देखा कि सुविदा वंचित घरों के बच्चों को जब संपन परिवारों के व्यक्तियों ने गोद लिया तो इन बच्चों की बुद्धी लब्धी के प्राप्तांकों में प्रगती हुई जो इस तरफ इशारा करता है कि यदि बच्चे को पर्यावरन के इस तरफ पर वंचन का सामना करना पड़े वह डिप्राइव रहता है सुभिधाओं से वह डिप्राइव रहता है उद्धीपन से वह डिप्राइव रहता है सीखने के बाहौल से तो बुद्धी का विकास कम होता है वो बुद्धी का विकास घट जाता है बुद्धी, अनुवानसिक्ता तथा पर्यावर्ण, नेचर और नर्चर की जटल अन्ताक्रिया का परिणाम होती है बुद्धी के इस विविनताओं को मापन करने के लिए अलग-अलग तरह से प्रयास किये गए हैं 1905 में पहली बार अलफ्रेट बिने और साइमन ने मिलकर एक पहला मानकी कृत बुद्धी परिक्षण तयार किया था इस परिक्षण में उन्होंने मानसिक आयू की संकल्पना दिये मानसिक आयू के माप का अर्थ है कि किसी व्यक्ती का वौधिक विकास अपनी आयू वर्ग के अन्य व्यक्तियों की तुलाम में कितना हुआ है यदि मैं 5 साल का हूँ और मैं 5 साल के अपने बाकी के साथियों के जैसा ब्याओहार करता हूँ तो मेरी मानसेक आयू 5 साल के बरावर है। यदि मैं 15 साल का हूँ और 15 साल के किशोरों की भाती मैं व्योहार कर रहा हूँ, मेरी च्छमताएं 15 साल के Anne बच्चों के समान हैं, तो मेरी मानसेक आयू 15 साल हुई है। एक दूसरा संदर्व कालानू क्रमिक आयू का है जिसको क्रोनोलोजिकल एज कहा जाता है यह जन्म लेने के बाद से बीट चुकी अवधी के बरावर होती है यहने मैं यदी 1990 में मेरा जन्म हुआ था तो सन 2000 में 10 साल का हुआ तो यह सीधा सीधा हमारे जन्म से लेकर आज तक की समय है इसको हम संचे प्रूप में C.A. बोलते हैं और मानसिक आयू को A. में बोलते हैं बिने तथा साइमन द्वारा यह माना गया कि यदि किसी बच्चे की मानसिक आयू कालानुक्रमिक आयू से दो वर्स कम है तो उसको बौधिक रूप से मंद कहा जा सकता है या इस संप्रत्य को बौधिक मंदता कहा जाता है बौधिक ओ करने के लिए एक और संप्रत्य सामने आया जिसको विल्यम इस्टरन ने 1912 में प्रतिपादित किया यह संप्रत्य है बौधिलब्धी का बुद्धी लबदी के लिए बिलीनिस टर्म कहते हैं कि बुद्धी लबदी हमारे मानिसिक आयू उसको हम विभाजित कर दे कालानुक्रमिक आयू से और उसमें सो का हम गुणा कर दे यह एक तरह से बुद्धी लबदी का उन्होंने सूत्र दिया है तो इस तरह से बुद्धी लब्धी के सूत्र के दौरा हम अलग-अलग व्यक्तियों का बुद्धी मापन कर सकते हैं और उनकी बुद्धी लब्धी ज्याद कर सकते हैं यदि हम देखें कि यह बुद्धी लब्धी समाज में किस तरह से वितरित है तो सांखिकी का एक मॉडल है, जिसमें हम ये कहते हैं कि बुध्धी सामाने रूप से वितरित होती है यदि आप अपने स्क्रीन पर देखें, तो सामाने संभाविता वक्र को यहां पर प्रदर्शित किया गया है आप देखें, तो X अक्षपर नीचे की तरफ बुध्धी बढ़ते क्रम में दिखाई गई है 0 से लेकर आगे 120, 140, 150 तक बुध्धी आगे बढ़ रही है यदि हम Y अक्षपर देखें, तो यह समाज में व्यक्तियों की संख्या बढ़ रही है हम देखेंगे कि ओसत बुध्धी, जो कि हम इस चित्र में 100 मान के चल रहे हैं 100 बुध्धी वाले व्यक्ति समाज में सबसे ज़्यादा है 100 से थोड़ा सा कम, 10 अंक कम कर लिजे या फिर 100 से 10 अंक उपर, इनकी संख्या थोड़ी से समाज में घट जाती है 10 अंक और नीचे चले जाते हैं, या 15 अंक और नीचे चले जाते हैं तो समाज में जिस तरह से यह बुध्धी की संख्या को हम कम करते जाएंगे तो उन व्यक्तियों का प्रतिसत समाज में कम होता जाएगा और यदि इसी तरह से बुद्धी का संख्या हम आगे बढ़ाते जाएं, IQ आगे बढ़ाते जाएं, बुद्धी लब्दी आगे बढ़ाते जाएं, तो ऐसे व्यक्ति भी समाज में कम हैं सबसे ज़्यादा प्रतिभासील, बहुत अच्छे बुधी वाले व्यक्ति समाज में कम है, लगभग दो प्रतिसत के लगभग है और ऐसे जिनकी बुधी लब्धी सत्तर से कम है, ऐसे व्यक्ति भी समाज में दो प्रतिसत से कम है तो इस चितर के माध्यम से आपने इस चीज को, इस संप्रत्य को समझने का प्रयास किया. इस चितर में हमने देखा है कि हमने मध्यमान 100 से लेकर 10 कम या 10 ज़्यादा करते हुए इस वक्र को हमने बनाया है. यह चित्र जो है यह NCRT की पाठ्थे पुस्तक से लिया गया है कुछ अन्य पुस्तकों में यदि आप देखेंगे तो 100 से 15 के विचलन पर हमने आगे बढ़ाया है या 15 घटा घटा कर हमने इस वक्र को तयार किया है तो इस बक्र के दोनों ही छोरों पर हमने यह देखा है कि कुछ इस तरह की इस्थितियां हैं जिनको हम विचलन इस्थिती बोल सकते हैं यह डेवियंट हैं यह अलग हैं यह कुछ खास हैं यदि हम कम बुद्धी लब्धी की तरफ बात करें तो इस तरह के विचलन को हम लोग बौध्धिक अक्षमता के रूप में जानते हैं या इस टर्म को Intellectual Disability या बौध्धिक अक्षमता कहा गया है जबकि मध्यमान से अधिक की ओर 130 से उपर IQ या बुधी लब्दी वाले व्यक्तियों को हम लोग Intellectually Gifted बौध्धिक रूप से प्रतिवाशाली व्यक्ति कहते हैं बौध्धिक अशक्तता Intellectual Disability के स्वरूप को हम समझते हैं सबसे पहले इसके अंतरगत एक पहली शर्थ है कि किसी भी व्यक्ति को जब तक हम बौध्धिक रूप से अक्षम व्यक्ति नहीं कह सकते हैं जब तक कि उसका IQ सत्तर से कमना हो उसकी बौध्धि लब्धि सत्तर से कमना हो साथ ही उसके अनुकूलन व्यावार में नियूनता या सीमितता देखने में मिलती है अनुकूलन व्यावार से तातपर है ऐसे व्यावहार जो हमारे दैनिक क्रिया कलापों में हमें सहीयोगी होते हैं जैसे कि हमारा सुबह के नित्व क्रिया कर्म, हमारे कपड़े पहनने के कौशल हमें अपने आपको तयार करने के कौशल, गुरूमें इंगिस्कल जिन को कहा जाता है या फिर समुदाय में उपलब्ध संसाधनों का उपयोग करना इस तरह की कुशलताएं हमारे अनुकूलन बयोहार का हिस्सा कहलाती है तो पहली शर्थ है बुद्धि लब्धी 70 से कम होनी चाहिए दूसरी शर्थ है अनुकूलन बयोहार सीमित होना चाहिए और तीसरी शर्थ है कि ये दोनों लक्षण विकास आत्मक अवधी में परिलक्षित हो जाने चाहिए विकास आत्मक अवधी सितात पर है जन मिसले के 18 साल की उम्र तक यदि ये दो लक्षण सामने आ जाते हैं तब हम किसी व्यक्ति को बौधिक अशक्तता या intellectual disability वाला व्यक्ति बोल सकते हैं चलिए अब हम बात करते हैं बौधिक अशक्तता के विभिन वर्गों की बुधी लब्धी के आधार पर हम चार मुख्य रूप से इनको विभाजित कर सकते हैं बौधिक अशक्तता का पहला प्रकार है अति अल्प बौधिक अशक्तता mild intellectual disability इस तरह की बौधिक अशक्तता में व्यक्ति या बच्चे का IQ या बुधी लब्धी 55 से लेके 79 के बीच में होती है 55 to 69 अगले तरह का प्रकार है अल्प बौधिक अशक्तता moderate intellectual disability moderate intellectual disability में IQ 35 से 40 से शुरुवात होकर 50 से 55 तक संभव हो सकता है तीसरे तरह की बौधिक अशक्ता है severe intellectual disability गंभीर बौधिक अशक्ता इसमें IQ 20 से 25 से शुरुवात होकर 35 से 40 तक संभव है चौथे तरह की बौधिक अशक्तता है profound intellectual disability अति गंभीर बौधिक अशक्तता इस इस्थिती में बच्चे की बौधि लब्धि 20-25 से भी कम होती है यदि हम देखें तो अति अल्प से लेकर अति गंभीर तक बौधि लब्धि क्रम शह कम हो रही है सत्तर से लेकर हम 20 तक पहुँच गए है चार अलग अलग वर्गों में अब हम लोग बात करते हैं बौधिक प्रतिभाशी लिता की एक तरफ बौधिक अक्षमता जहां पर बौधि लब्धी सत्तर से कम है दूसरी तरफ बौधिक प्रतिभाशालिता जहां पर बौधि लब्धी 130 से अधिक है टर्मन ने 1925 में अधिक बौधि लब्धी वाले 1500 बच्चे ध्यान रखेगा उन्होंने 130 से अधिक बौधि लब्धी वाले 1500 बच्चों का अध्यान प्रारंब किया था और इसके बाद कई तरह के अध्यान हुए और मनोगाज्यानिकों ने यह माना कि प्रतिभास शालिता बच्चे की उच्च योगता, high ability, उच्च स्रजन सीलिता, high creativity, उच्च प्रतिवधता, high commitment जैसे गुणों के संयोजन पर निर्भर करती है प्रतिभास शालि व्यक्ति जो होता है, उसके बच्चपन से ही कुछ लक्षण परिलक्षित होने लगते हैं शेशव काली इन कुछ लक्षणों को हम चर्चा करते हैं पहला लक्षण है अवधान विस्तृती इन बच्चों को आप देखेंगे तो उनके अवधान में विस्तृती का गुण आप पाएंगे इनका attention span अधिक होता है attention span अधिक होने का मतलब है कि व्यक्ति एक समय में जादा सूचनाओं पर ध्यान दे सकता है यदि हम स्क्रीन पर एक बार में 15 अंक प्रस्तृत करते हैं तो आप कितने अंकों को एक सेकंड देखकर याद रख पाएंगे तीन अंक, चार अंक या पाँच अंक जो व्यक्ति जितने जादा अंकों को याद रख पाएगा दूसरे तरह की विशेष्टा इन बच्चों में दिखाई देती है कि इनकी प्रतिविज्ञान स्मृती अधिक होती है अच्छी होती है, recognition memory अच्छी होती है एक किसी वस्तू को देखकर वह दुबारा बड़ी आसानी से पहचान पाते हैं ऐसे बच्चे परिवर्णी परिवर्टनों के प्रति उच्च संबेदन शील होते हैं वातवरण में होने वाले परिवर्टनों को वो भाप लेते हैं कमरे के अंदर जो तापमान है उसके इस्तर में परिवर्टन होना या कमरे के अंदर प्रकास के इस्तर में परिवर्तन होना या शोर के इस्तर में जो परिवर्तन होना उस तरह के परिवर्तनों के प्रती ये शंबेदंसील होते हैं अगले तरह का लक्षण होता है भाशा कौसल इनका सीगर प्रकट होता है आम बच्चों की तुल्ला में यह जल्दी पहला शब्द बोलना यह जल्दी से शब्दों को जोडना यह जल्दी से वाक्य बनाना सीख लेते हैं बाक्यों को बोलना सीख लेते हैं अगला लक्षण होता है इनका कक्षा में इनका अकादमिक निश्पादन उचिस्तर का होता है प्रतिभासाली व्यक्ति को हम पहचाने कैसे? क्योंकि जब हम किसी से बात करते हैं तो वो यह कह सकता है कि मैं भी प्रतिभासाली हूँ या हम किसी अभिभावक से बात करें तो अभिभावक बोल सकता है कि मेरा बच्चा तो प्रतिभाशाली है मेरा बच्चा तो gifted है बहुत intellectually high है सही मायनों में हम किसे कहेंगे क्या हम बुद्धी परिक्षण के दौरा कह सकते हैं तो वैज्ञानिक और मनो वैज्ञानिक ये कहते हैं कि सिर्फ बुद्धी परिक्षण के आधार पर नहीं बोलना चाहिए बुद्धी परिक्षण एक श्रोत हो सकता है सूचना का हमें अन्य श्रोतों की और भी ध्यान देना चाहिए जैसे कि अध्यापक द्वारा दिये गए निर्णे अध्यापक द्वारा किया गया परिक्षण अब अध्यापक से भी हमें मत लेना चाहिए विध्याले के उपलब्धी अभिलेख जो हैं उनका भी हमें जाच करके उनकी तुलना करनी चाहिए बच्चों के माता-पिता से लिया गया साक्षातकार कक्षा के अन्य बच्चों या फिर सम कक्षियों के द्वारा उस व्यक्ति के वारे में जो निर्णे है उसके आधार पर इस तरह से बहु आयामी सूचना संगरह करके हम यह निर्णे लेते हैं कि व्यक्ति प्रतिवाशाली है या नहीं है चलिए अब हम बात करते हैं कि इन बुद्धी परिक्षणों को हम कैसे करेंगे और बुद्धी परिक्षण किस तरह के हैं, कितने तरह के हैं मुख्य रूप से बुद्धी परिक्षणों को कुछ भागों में कुछ आधार पर वर्गी कृत किया गया है जैसे व्यक्तिक बुद्धी परिक्षण या फिर समूह बुद्धी परिक्षण तो जब हम व्यक्तिक बुद्धी परिक्षण की बात करते हैं तो वो ऐसे परिक्षण होते हैं, जिसमें एक बार में एक ही बच्चे या व्यक्ति का हम बुद्धी परिक्षण कर सकते हैं। जबकि समूह बुद्धी परिक्षण में एक बार में हम बहुत बड़े या छोटे समूह पर एक साथ परिक्षण कर सकते हैं। तो पहला आधार है वर्गी करण का कि व्यक्तिक बुद्धी परिच्छन हो सकते हैं या फिर समूह बुद्धी परिच्छन हो सकते हैं बुद्धी परिच्छनों का अगला प्रकार है शाब्दिक बुद्धी परिच्छन शाब्दिक वद्धी परिक्षणों में इस तरह की सामगरी होती है जिसको हम मौखिक रूप से बोल भी सकते हैं या फिर हम पढ़ सकते हैं, लिखित सामगरी होती है उसको हम पढ़ कर प्रशन को हल कर सकते हैं इस तरह के प्रश्नावलियों में, इस तरह के परिक्षणों में अक्सर भाषा संबंधी और गणित संबंधी या फिर तर्क संबंधी पद समिलित किये जाते हैं अगला प्रकार है अशाब्दिक परिक्षण आज आपदिक परिक्षणों में हम Ravens Progressive Mattresses को ले सकते हैं आप अपने स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे कि जैसे एक चित्र बना हुआ है इस तरह के परिक्षण में कोई शब्द का इस्तमाल नहीं हो रहा है बच्चे को बस यह बताना होता है कि इस बड़े भाग में एक Missing Part है वो Missing Part नीचे दिये गए छे विकल्पों में से किस विकल्प के माध्यम से भरा जा सकता है तो इस तरह के परिक्षणों में मौखिक या लिखित शब्दों का इस्तमाल नहीं होता है अगला प्रकार है निश्पादन परिक्षण निश्पादन परिक्षण को उधारन के रूप में कोह विलाक परिक्षण के दौरण समझा जा सकता है कोह विलाक परिक्षण में कुछ गुटके, कुछ लकडी के गुटके होते हैं उन गुटकों को दिये गए design या दिये गए image के अनुसार जमाना होता है तो यह निश्पादन करना होता है कुछ परीक्षण मिश्रित परीक्षण होते हैं जैसे वैशलर, वयस्क, बुद्धिमापनी यह परीक्षण सबसे ज़्यादा उपयोग किये जाने वाले परीक्षणों में से एक है और इस परीक्षण में शाबदिक, अशाबदिक और निश्पादन उपभाग समलित किये गए परीक्षणों को हम जब किसी बच्चे के साथ करते हैं तो हमें सावधान रहना होता है कुछ ऐसी बातों के परती कि कहीं जाने या अन जाने में हम परीक्षण का कोई दुरुपयोग तो नहीं कर रहे हैं बात करते हैं कुछ उन मुद्दों की जिन में संभावना होती है कि हम से परीक्षण का दुरुपयोग हो सकता है पहला मुद्दा है कलंक संबंदी या लेबल करना आप देखेंगे मनोवैग्या ने परिक्षन किया और किसी बच्चे का IQ सत्तर से कम आया या फिर पचत्तर आया तो हम बोलते हैं कि ये तो वाडर लाइन पर है ये बच्चा बस कभी भी mentally retarded हो सकता है हम label करना चालू कर देते हैं एक कलंक जोड़ देते हैं उस बच्चे के साथ और इसी से जोड़ा हुआ है अगला मुद्दा जैसे ही हम किसी बच्चे को label करना चालू करते हैं किसी बच्चे के ऊपर एक टैग लगा देते हैं, ब्रांड कर देते हैं उस बच्चे को, उसके साथ हमारा आचरण भेदवाव पून होने लगता है। हम ये माल लेते हैं कि ये तो कमजोर बच्चा है, यदि इसका अनिश्पादन कम है, तो इस पे ज़्यादा ध्यान देने की आवश्यक्ता नहीं है। तो संभावना है कि हमारा आचरण भेदवाव पून हो। मापा जाएगा, तो निश्चित रूप से उस बच्चे की बुद्धी कम ही निकलेगी। जबकि यह परीक्षण का दोस है, उस बच्चे की बुद्धी तो ठीक है। अगला मुद्ध है कि बुद्धी परिक्षण स्रजनात्मक्ता का या फिर ब्यावारिक पक्ष का मापन नहीं कर पाते हैं। जबकि श्रजनात्मक्ता और व्यावारिक पक्ष जीवन में अतिमहत्पून होते हैं। अब हम बात करते हैं भारत में बुद्धी परिक्षणों की। 1930 में श्री महसिन द्वारा हिंदी में पहला बुद्धी परिक्षण बनाया गया था। इसके बात से कई बुद्धी परिक्षण भारत में बनाये गए। और साथ ही साथ भारतिय मनव वैग्यानिकों ने भारत में तो बुद्धी परिक्षण बनाये ही। और साथ ही पास्चात्ति लेबल पर जो वेस्टरन वर्ल्ड में बुद्धी परिक्षण उपलब्द थे, उनके भारती मानक भी तैयार किये। तो इस तरह से हमारे देश भारत में दोनों तरह के परिक्षण उपलब्द हैं, वे परिक्षण जो पूर्ण रूप से भारत में ही बनाए गए हैं, और दूसरे वे परिक्षण जो वे देशों में तैयार किये गए, लेकिन उनके मानक हमने यहां पर तैयार किये हैं। तो चात्रो आज हमने बुद्धी की व्यक्तिक भिनताओं के बारे में समझना और साथ ही साथ हमने बुद्धी का मापन कैसे किया जा सकता है उनके लिए क्या-क्या परिक्ष्ण उपलबदे उनके बारे में जाना है अगले भाग में हम लोग सांस्कृतिक बुद्धी और विशेस चम्ताओं के बारे में चर्चा करेंगे नमस्कार करेंगे झाल झाल